दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका कैरियर प्लस चैनल में। अपनी जो पहली अपडेट की और अपनी आगे बढ़ते हैं, आप स्वयं देख सकते हैं यहाँ पर बताया गया इस समय जो है कि एडेड स्कूलों के अंतर्गत जो है तो पीईटी मतलब जो पैट वाली जो परीक्षा हुई थी तो उसमें लिखा हुआ है कि एडेड स्कूलों में पीईटी के सामान्यकृत अंकों के आधार पर होगा चयन। मतलब बात हो रही है इसमें जो क्लर्क भर्ती की बात, हम मैं आपको क्लियर कर दूं, इसमें बात हो रही है इसमें क्लर्क, इसमें लिपिक भर्ती यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पर बताया गया इसमें जो है सहायता प्राप्त स्कूलों में जो है सहायता प्राप्त एडेड माध्यमिक विद्यालय में चल रही लिपिक भर्ती में साक्षात्कार के लिए प्रारंभिक अर्हता परीक्षा में प्राप्त सामान्यीकरण अंक के आधार पर जो है स्कोर कार्ड जो है उसमें के आधार पर जो है एर एर अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा। इससे पहले जो है नवंबर 2021 में जारी भर्ती प्रक्रिया के जो निर्देश दिए गए थे उसमें केवल उनके अंकों के आधार पर, पर यहाँ तो इन्होंने जो है नॉर्मलाइज स्कोर के आधार पर बुला रहे हैं। इंटरव्यू तो होगा, इसमें बहुत से बच्चे कह रहे हैं इंटरव्यू नहीं होगा, इंटरव्यू होगा इसमें जो है। और आज यहाँ पर आयोग ने है यहाँ पर बताया गया है कि जो है आयोग से जवाब मिलने के बाद जो है माध्यमिक शिक्षा निदेशक ने स्पष्ट कर दी स्थिति। अब लिखा हुआ है कि अब ऐसे होगा चयन। अब पहले परीक्षा इन्होंने कैसे होती थी और कैसे क्या होता था, तो उसके लिए अब चयन कैसे होगा वो देख लीजिए। यहाँ पे पूर्व में जो है परसेंटाइल स्कोर के आधार पर जो है टंगड़ परीक्षा में शामिल करने थे निर्देश। तो यहाँ पे आप पूरा पूरा देख सकते हैं, यहाँ पर बताया गया इसमें जो है कि इसमें जो है एयर अभ्यर्थी जो है इसके पहले जो है नवंबर 2021 में जारी भर्ती प्रक्रिया के निर्देशों में सिर्फ पीईटी के परसेंटाइल स्कोर के आधार पर जो है टंगड़ परीक्षा में अभ्यर्थियों को बुलाने को कहा था। पर इसमें क्या विभिन्न जिलों में अंक गणना पर जो सवाल उठने के बाद जो है माध्यमिक शिक्षा निदेशक ने जो है नए निर्देश जारी की, स्पष्ट कर दी कर दी है स्पष्ट कर दी है। और विभाग ने जो इस संबंध में उत्तर प्रदेश अनुसूचित सेवा चयन आयोग से जो है राय मांगा है। वहीं बताया गया है कि पीटी 2021 की लिखित परीक्षा जो है दो पालियों में हुई थी, जिसके लिए जो सामान्यीकृत अंकों के आधार पर चयन संबंधी प्रक्रिया आगे कार्रवाई की जाए। मतलब इसमें जो क्लर्क भर्ती की प्रक्रिया चल रही है, पहले नियम दूसरे थे, अब नियम दूसरे हैं। अब यहाँ पर बताया गया अब ऐसे होगा चयन। अब अब कैसे होगा कि इसमें जो एडेड स्कूलों की जो लिपिक भर्ती परीक्षा में पीईटी उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को आवेदन का अधिकार दिया गया था। टंगड़ परीक्षा जो उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को जो है नए निर्देश के तहत पीईटी के प्राप्त अंकों के आधार पर साक्षात्कार के लिए जो है बुलाया जाएगा, बुला सकते हैं। और पीईटी में अभ्यर्थियों को वास्तविक और सामान्यीकृत परसेंटाइल के अंक दिए गए थे। तो इस इस तरीके का अब जो चयन होगा, अब जो पहला वाला जो रूल था वो बदल चुका है इसमें जो है क्लर्क भर्ती में। और आज का अखबार में क्लर्क भर्ती के बारे में दे रखा है, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये। अपनी जो नेक्स्ट अपडेट की ओर अपनी आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर बताया गया इसमें जो एपीएस भर्ती के लिए चयनितों की जो है नियुक्ति को लेकर बड़ा विवाद। बात हो रही है इसमें 26 अभ्यर्थियों की ज्वाइनिंग को लेकर सरकार ने मांगी विधिक राय। और यहाँ पर बताया गया इसमें जो है कि अपर सच, अपर निजी सचिव एपीएस भर्ती 2010 के चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति को लेकर विवाद बढ़ गया है। एक तरफ जो सीबीआई की सीबीआई एक तरफ जो है यहाँ पर एक तरफ देख सकते हैं सीबीआई भर्ती घोटाले को लेकर जो मुकदमा दर्ज कर चुकी है, वहीं अपनी जो ज्वाइनिंग की मांग को लेकर 26 जो है अभ्यर्थियों ने मामले में प्रदेश विधिक की राय मांगी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये।
अपनी जो नेक्स्ट अपडेट की ओर अपने आगे बढ़ते हैं और बताया गया इस समय जो प्रवक्ता भर्ती की स्क्रीनिंग परीक्षा में 2018 हुए सफल सफल और यूपीपीएससी ने घोषित किया है बारह में से चार विषयों को परिणाम। नई अपडेट की ओर अपने आगे बढ़ते हैं और बताया गया इसमें डिप्टी सीएम को लिखा पत्र, बात और इसमें टीजीटी पीजीटी 2022 के तहत सीटों की संख्या बढ़ाए जाने पर और परीक्षा तिथि घोषित की जाने की मांग को लेकर जो है माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड पर जो अभ्यर्थियों क्रमिक अनशन जो बारहवें दिन भी रविवार को जारी रहा। इस दौरान जो है आप देख सकते हैं डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य जी को जो है इन, इन्होंने जो है पत्र लिखा, उन्होंने कहा है कि सीटों की संख्या बढ़ाई जाए और डेट घोषित की जाए। और यहाँ पर भी एक यूपी ट्रिपल एस सी एक नियम आया है कि यूपी ट्रिपल एस सी जो है आयोग प्रारंभिक अर्हता परीक्षा परिणाम सोलह को जनवरी को जारी कर सकता है। और जो यहाँ पर बताया गया इससे जो है समूह ग के पदों पर रुकी हुई भर्ती प्रक्रिया जो है फिर से शुरू हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं ये नेक्स्ट अपडेट की ओर अपनी आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर बता रहे हैं कि यहाँ पर जो है कि रेलवे ग्रुप डी भर्ती में महिलाओं और ट्रांसजेंडर के लिए जो है अलग अलग यहाँ इसमें जो है दौड़ भाग कर दी। यहाँ पर देख सकते हैं ट्रांसजेंडर को भी जो है बीस किलोग्राम वजन के साथ तय करनी होगी सौ मीटर की दूरी। और दो चरणों में डीएस ग्राउंड में आज होगी पीईटी और पहले दिन जो है पंद्रह सौ पुरुष अभ्यर्थी लगाएंगे दौड़। यहाँ पर ग्रुप डी की बात हो रही है रेलवे की। अपनी जो नेक्स्ट अपडेट की ओर अपने आगे बढ़े बढ़ते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कि भारत ने जो श्रीलंका को 317 रन से हराया, वनडे के इतिहास की सबसे बड़ी जीत है ये। नेक्स्ट अपडेट की ओर अपनी आगे बढ़ते हैं और बता रहे हैं इस समय जो केवल चार दिनों में प्री बोर्ड नहीं करा पाएंगे विद्यालय। बात हो रही है इसमें जो उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद जो संचालित स्कूल प्री बोर्ड परीक्षा सोलह जनवरी से शुरू हो रही है, पर इतनी जल्दी चार दिन में नहीं करा पाएंगे, इन्होंने बोल दिया है। एक बात और बता दूं, चपरासी भर्ती के लिए लोग बार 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 कमेंट कर रहे हैं, मैं बता दूं अपने तय समय पर आएगी, जनवरी के लास्ट में आएगी। अगर कोई पंगा नहीं पड़ा तो हंड्रेड परसेंट भर्ती आने के चांसेस पूरे पूरे हैं। अगर आप जो है चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कोई इन्फॉर्मेशन कोई भर्ती आपका ऐसा निकलना जाए, कोई सूचना आपका छूटना जाए। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, please subscribe my YouTube channel career plus. Thank you very much.